गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Polymorphism. टाइप्स ऑफ Polymorphism हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको बोलना चाहता हूं कि जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारा जो चैनल है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन है उसके भी प्रेस कर दें ताकि जो आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं वो जल्दी से जल्दी मिल पाएँ। तो लास्ट वीडियो में हमने किया था Polymorphism. तो Polymorphism बेसिकली होता क्या था, क्या है? पॉली का मीनिंग था हमारा मैनी एंड मॉर्फिज्म का मीनिंग था हमारा फॉर्म्स। जब एक ही ऑब्जेक्ट हमारा है डिफरेंट टाइप से बिहेव करता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, Polymorphism। और हमने लास्ट वीडियो में ये भी डिस्कस किया था कि जो Polymorphism है उसकी टू टाइप्स होती हैं। तो इस वीडियो में हम उन्हीं टू टाइप्स को डिस्कस करेंगे। तो हमारे पास पहली जो टाइप्स है वो क्या है, कंपाइल टाइम Polymorphism। तो कंपाइल टाइम Polymorphism क्या होती है? Whenever an object is bound with their functionality at compile time. जब उसकी जो फंक्शनैलिटी है तो वो किसके ऊपर बाउंड होती है, कंपाइल टाइम पे। तो हम उसको क्या बोलते हैं, कंपाइल टाइम Polymorphism बोलते हैं। कंपाइल टाइम में क्या होता क्या है, this is achieved by method overloading. जो आपकी कंपाइल टाइम Polymorphism है ये किसके द्वारा अचीव होती है, ये आपकी मेथड ओवरलोडिंग के ओवरलोडिंग लोडिंग के द्वारा अचीव होती है। हम बोल सकते हैं कि जो कंपाइल टाइम Polymorphism है इसमें क्या होते हैं, जो आपका कोड है जब कंपाइल हो रहा है तो ये Polymorphism कब होती है, जब आपका कोड कंपाइल हो रहा है। तो जो कंपाइल टाइम Polymorphism है इसको हम स्टैटिक स्टैटिक Polymorphism और अर्ली बाइंडिंग Polymorphism भी बोलते हैं। कई बार आपको एग्जाम में आ जाता है कि अर्ली बाइंडिंग और स्टैटिक Polymorphism किसको बोला जाता है, स्टैटिक Polymorphism और अर्ली बाइंडिंग Polymorphism जो है कंपाइल टाइम Polymorphism को बोला जाता है। और जो हम आपका ये है जो हम बोल सकते हैं कि जो मेथड हमने यहाँ पर डिस्कस किया जो मेथड ओवरलोडिंग, तो अभी हम देखते हैं कि मेथड ओवरलोडिंग बेसिकली होता क्या है। जो मेथड ओवरलोडिंग होता है उसमें क्या होता है, more than one function with same name in a class having different prototypes. तो हम क्या बोल सकते हैं कि हमारे पास क्या है, एक क्लास है, एक क्लास में क्या है, मोर देन वन फंक्शन है, मोर देन वन फंक्शन है और जिनका नेम है वो क्या है आपका बिल्कुल सेम है। जो फंक्शंस का अगर आप बोलेंगे अगर फंक्शंस का नेम सेम है तो हम उसको डिफरेंशिएट किस तरीके से करेंगे, जो उसकी डाटा टाइप्स है।
डाटा टाइप्स बोल सकते हैं, प्रोटोटाइप्स बोल सकते हैं, जो हम बोल सकते हैं कि जो आपके पासिंग आर्गुमेंट्स हैं कि वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। जैसे कि अभी हमने क्या किया हो, यहाँ पर एक एग्जांपल डिस्कस की हुई है। हमारे पास क्या है, क्लास कोडिंग अड्डा नाम की क्लास है और उसमें हमने क्या किया हुआ है, एक फंक्शन बना के रखा हुआ है वॉइड सम। और जो वॉइड सम है उसमें मैंने क्या रखा हुआ है, दो पैरामीटर्स रखे हैं। पहला क्या है इंट ए और दूसरा क्या है इंट बी। और जो ये मेथड है ये कर क्या रहा है, इसको हम क्या पास करवा रहे हैं, ए और बी, जो दो क्या, जो क्या होंगे, दोनों की टाइप क्या होगी, इंटीजर होगी। और वो क्या कर रहा है, दोनों का प्लस करके किसमें स्टोर करवा रहा है आपका, इंटीजर सी में। और उसके बाद क्या कर रहा है, उसको प्रिंट कर रहा है system dot out dot print. यहाँ पे मैंने एस ओ पी लिखा हुआ है, जिसका मतलब क्या है, system dot out dot print. तो वो क्या प्रिंट करवा देगा, सी की जो वैल्यू होगी, जो ए और बी का प्लस होगा वो क्या करवा देगा, प्रिंट करवा देगा। और दूसरा क्या है हमारे पास, देखो यहाँ पर क्या है, इसका जो मेथड का नाम क्या है, सम है, और यहाँ पर भी मेरे पास मेथड का नाम क्या है, सम है। दोनों जो मेथड्स हैं उसका जो नेम है वो क्या है, सेम है, बट उसमें डिफरेंट क्या है, वहां पे मैंने क्या लिखा हुआ था, इंट ए और इंट बी, तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा हुआ है, फ्लोट ए और फ्लोट बी। तो अभी क्या बोल सकते हैं हम, जो, जो ये वाला मेथड है ये क्या मांग रहा है हमारे से, दो इंटीजर वैल्यूज मांग रहा है, और ये वाला सम मेथड है तो वो ये क्या मांग रहा है आपसे, दो फ्लोट वैल्यूज मांग रहा है। इसमें क्या होगा, ए और बी का जो प्लस है वो किसमें स्टोर करवा रहे हैं हम, फ्लोट में, और क्या प्रिंट करवा रहे हैं हम, system dot out dot print क्या करवा रहे हैं, एफ की वैल्यूज। तो अभी हम क्या करते हैं, जो ये, ये जो दोनों फंक्शन हैं इनको हम क्या करते हैं, कॉल करते हैं हमारे public static void main functions में। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास है, ये है आपका पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। तो जो मैंने लिखा पी एस वी एम, इसका मीनिंग क्या है, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है। ये, ये क्या हो गया, मेरा मेन मेथड हो गया। तो इसमें मैंने क्या किया, सबसे पहले ऑब्जेक्ट बनाया कोडिंग अड्डा क्लास का, ऑब्जेक्ट न्यू कोडिंग अड्डा। तो मैंने क्या किया, ओबीजे डॉट सम, तो यहाँ पर मैंने क्या पास किया है, फाइव एंड सेवन, जो क्या है दोनों ही आपकी क्या है, एक इंटीजर वैल्यू है। अगर ये मेरी इंटीजर वैल्यूज हैं तो ये मेरे कौन से मेथड को कॉल करेगा, ये मेरे इस मेथड को कॉल करेगा जिसमें क्या लिखा हुआ है, दोनों की ही क्या है मेरे इंटीजर वैल्यूज हैं। तो क्या करवाएगा, यहाँ पर आ गया आपका फाइव, यहाँ पर क्या आ गया सेवन, दोनों का प्लस होगा फाइव और सेवन, कितना होगा आपका प्लस ट्वेल्व। तो यहाँ पे क्या प्रिंट करवाएगा आपको, ट्वेल्व प्रिंट करवा देगा, जो क्या है कि एक इंटीजर वैल्यू है। और दूसरी बार मैंने क्या किया, OBJ dot sum nine dot zero and seven dot zero, जो दोनों मेरी वैल्यूज हैं, दोनों क्या है आपकी फ्लोट टाइप वैल्यूज हैं, ठीक है। तो आप यहां पर क्या यूज कर सकते हो, डबल भी यूज कर सकते हो, ठीक है, तो इसमें ये एग्जाम्पल मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिए हैं। जो आपकी डाटा टाइप्स होती हैं ये डिफरेंट टाइप से होती हैं, जैसे जो आपका सी, सी प्लस प्लस है उसमें कुछ और डाटा टाइप्स होती हैं, ठीक है, और कुछ डाटा टाइप्स ऐसी हैं जो आपकी जावा में नहीं होती हैं। ये मेथड, ये जो एग्जांपल है ये मैंने आपको समझाने के लिए लिया है। अभी देखो हमने क्या किया, 9.0 और 7.0 पास करवा रहा हूँ मैं, जो दोनों वैल्यूज क्या है आपकी फ्लोट है। अगर मेरी दोनों वैल्यूज में फ्लोट पास करवा रहा हूँ तो ये किस मेथड को कॉल करेगा, इसको, जिसको क्या डिमांड है, दोनों फ्लोट मेथड्स की, दोनों फ्लोट डाटा टाइप्स की डिमांड है। तो उसने क्या किया, ए और बी का प्लस किया, उसको स्टोर किसमें करवा दिया, एफ में, और एफ को क्या कर रहा है वो प्रिंट करवा रहा है। तो अभी जो हमारी आउटपुट आएगी वो क्या आएगी, पहली बार क्या आएगी आपकी आउटपुट 12, जो क्या इंटीजर है। तो दूसरी बार मैंने क्या किया, 9.0 और 7.0 दो पास करवाए हैं। तो अभी हमारी आउटपुट यहाँ पर क्या आएगी आपकी 16.0, जो कि क्या है आपका एक फ्लोट है और ये क्या है आपका इंटीजर है। ठीक है, तो दोनों में क्या आ रहा है आपका जो डाटा टाइप्स है वो डिफरेंट है। तो ये हमारा था कंपाइल टाइम Polymorphism। तो सेम एज जो आपकी सेकंड टाइप होती है यहाँ पर Polymorphism की, वो क्या है हमारी रन टाइम Polymorphism। ये क्या है Polymorphism की सेकंड टाइप्स है। इसमें क्या होता है, whenever an object is bound with functionality at run time, जब भी आपकी जो फंक्शनैलिटीज हैं वो कहाँ पर बाउंड है आपकी रन टाइम पर है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, रन टाइम Polymorphism। जो इस टाइप की Polymorphism होती है उसमें क्या होता है, this is achieved by method overriding. तो यहाँ पर मैंने क्या वर्ड यूज किया है, मेथड ओवरराइडिंग, और उसमें मैंने क्या वर्ड यूज किया था, मेथड ओवरलोडिंग। तो मेथड ओवरराइडिंग और ओवरलोडिंग में ही अंतर है। ठीक है, तो अभी हम बोल सकते हैं जो ये हमारी Polymorphism है इसको हम बोल सकते हैं कि डायनामिक और लेट बाइंडिंग। जो हमारी कंपाइल टाइम थी वो क्या थी हमारी, स्टैटिक और अर्ली बाइंडिंग थी, और ये क्या है हमारी डायनामिक और लेट बाइंडिंग। ठीक है, तो जो मेथड ओवरराइडिंग होती है इसमें होता क्या है, बेसिकली इसमें क्या होता है, जो आपका मेथड्स है वो क्या होता है, उसका सेम नेम होता है, जैसे हमारा मेथड ओवरलोडिंग में था सेम होता है, बट इसमें क्या करते हैं हम, जो क्लासेस होती हैं, क्लासेस क्या होती हैं हमारी डिफरेंट होती हैं। जैसे ये मेरी क्लास होगी, ए क्लास होगी, ये मेरी पेरेंट क्लास है, और ये मेरी बी क्या है, मेरी बे, बेस जो है चाइल्ड क्लास है। जो मेथड मेरा यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे मान के चलो यहाँ पर मेरा मेथड लिखा है सम, तो मैंने क्या किया, यही मेथड यहाँ पर क्या करवा दिया, ओवरराइड करवा दिया। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसी इसकी टाइप्स को हम क्या करते हैं, एक एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जैसे देखिए हमारे पास क्या है, एक क्लास है, क्लास कोडिंग। हमारे पास क्या है, एक कोडिंग नाम की क्लास है जिसमें क्या है, पब्लिक वॉइड शो, शो नाम का हमारे पास क्या है, एक फंक्शन है। तो उसमें क्या लिखा हुआ है, system dot out dot print class coding. तो हमने उसमें क्या लिखा हुआ है, क्लास कोडिंग लिखा हुआ है। और जो मेरी बेस क्लास है तो वो कौन सी है, अड्डा, जिसमें मैंने क्या कर दिया, कोडिंग क्लास को एक्सटेंड किया है। हम बोल सकते हैं जो आपकी बेस क्लास है वो कौन सी है आपकी, कोडिंग, और जो ड्राइव्ड क्लास है वो कौन सी है आपकी, ठीक है। तो आपकी जो पेरेंट क्लास है वो कोडिंग है और जो चाइल्ड क्लास है वो कौन सी है, अड्डा है। तो देखो जो अड्डा नाम की क्लास है उसमें मैंने क्या किया, public state public void show. तो मैंने क्या कर दिया, जो शो नाम का फंक्शन है उसको क्या किया मैंने, यहाँ पर हमने क्या किया है, ओवरराइड किया है। तो हमने क्या किया, system dot out dot print class अड्डा। तो हमने क्या लिख दिया, इसमें मैंने क्या लिखा, क्लास अड्डा लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या था, क्लास कोडिंग था। तो ये मेथड को मैंने क्या किया, ओवर राइड किया है। ये मेथड को मैंने क्या किया है, ओवर, तो हम इसको बोल सकते हैं मेथड ओवर राइडिंग। तो हमने क्या किया, ओवर राइड कर दिया, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन में। तो हमने सबसे पहले क्या किया, एक ऑब्जेक्ट बनाया, कोडिंग ऑब्जेक्ट न्यू कोडिंग। तो मैंने क्या किया, ऑब्जेक्ट बनाया इस क्लास का। अभी तक हमारी यहाँ पर कोई भी इनहेरिटेंस नहीं हुई है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, कोडिंग नाम की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया और उसके शो को कॉल किया। जब भी मैं इसके शो को कॉल करूंगा तो मुझे आउटपुट क्या आएगी, आउटपुट यहाँ पर क्या आएगी, क्लास कोडिंग। तो यहाँ पर मुझे आउटपुट क्या आएगी, क्लास कोडिंग। तो दूसरी बार मैंने क्या किया, जब कोडिंग का ऑब्जेक्ट बनाया तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, सुपर क्लास का नाम लिखा और यहाँ पे मैंने क्या लिखा, चाइल्ड क्लास का नाम लिखा। तो मैंने बनाया ऑब्जेक्ट वन। तो जब भी मैं ऑब्जेक्ट वन डॉट शो के थ्रू इसको कॉल करूंगा तो ये किससे कॉल करेगा, ये वाला जो शो मेथड है ये कॉल करेगा हमारा जो ओवरराइडेड मेथड है, ठीक है। तो किसको कॉल करेगा, जो आपका अड्डा नाम की क्लास में ओवरराइडेड मेथड है ये उसको कॉल करेगा। और यहाँ पर प्रिंट क्या होगा, क्लास अड्डा। तो मेथड ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग में यही अंतर होता है। जो मेथड ओवर ओवरलोडिंग है उसमें हम क्या करते हैं, सेम नाम के जो मेथड्स हैं वो क्या होते हैं, एक क्लास में होते हैं और उनकी जो डाटा टाइप्स होती हैं वो क्या होती है, डिफरेंट होती है। और जो ओवरराइडिंग होती है उसमें क्या होता है, जो आपके सेम नेम के क्लासेस हैं, सेम नेम के क्लासेस नहीं तो जो हम आपके जो सेम नेम के मेथड्स हैं तो वो क्या होते हैं, वो डिफरेंट क्लास में होते हैं। जो पेरेंट क्लास का कोई भी मेथड है वो चाइल्ड क्लास में क्या किया जाता है, ओवरराइड किया जाता है।
Okay students, thank you, thank you very much.